तुम लोग मेरे इस कथन को भली भांति स्मरण रखो। मानव पुत्र मनुष्यों के हवाले कर दिया जाएगा। संत लूकस का सुसमाचार अध्याय नौ, पद संख्या चवालीस। आज का शुभ संदेश, चरवाहा जिस तरह अपने झुंड की रक्षा करता है, प्रभु उसी तरह हमारी रक्षा करेगा। चरवाहा जिस तरह अपने झुंड की रक्षा करता है, प्रभु उसी तरह हमारी रक्षा करेगा। ख्रिस्त में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज माता कलीसिया सन्त जेरोम जो पुरोहित थे, धर्मचारी थे, उनका स्मृति दिवस मनाती है। ये संत अपने जीवन के द्वारा, अपने कथन के द्वारा, अपने लेखनी के द्वारा जो प्रभु का संदेश उन्हें मिलता है, वे दूसरों में बांटते हैं और एक कर्मठ सहिष्णुता से एक पुरोहित के रूप में अपना जीवन बिताते हैं। आइए आज हम प्रभु को धन्यवाद दें। पूरे महीने में प्रभु हमारे साथ रहे। महीने का अंतिम दिन, अंतिम तारीख है आज। प्रभु से पाए हुए सभी वरदानों को, दुख कष्टों को भी याद करते हुए उन्हें धन्यवाद दें, जिनके द्वारा हम प्रभु के करीब पहुंच पाए, प्रभु को अनुभव कर सके और साथ ही साथ अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए प्रभु ने हमें शक्ति दी। ख्रिस्त में विश्वासियों, जब तक हम अपने जीवन में क्रूस को अनुभव नहीं करते, तब तक प्रभु के रास्ते में, प्रभु के बातों पर विश्वास करना मुश्किल होता है। आज वही प्रभु सुसमाचार के द्वारा अपने दुखों के बारे में शिष्यों को समझाते हैं और वो दूसरी बार इस सुसमाचार में सूचना देते हैं कि उन्हें क्रूस पर मरना है। मरण सबको आएगा ही, एक कड़वी सच्चाई। लेकिन प्रश्न यह उठता है, क्या मैं इस मृत्यु के लिए तैयार हूं? मृत्यु जब नजदीक आता है, क्या हमारा अनुभव होगा?
जैसे प्रभु ने दूसरों के हित में अपने जीवन को कुर्बान दिया, मैं उसके लिए तैयार हूं। आज इसी पर मनन चिंतन करें, कृपा मांगे। दुख भोग अंत नहीं है, प्रभु ने हमें सिखाया है, वो उसके द्वारा प्रभु की महिमा और प्रकट हुई है। इसलिए संत पौलुस कहते हैं, मृत्यु अंत नहीं है, लेकिन दूसरा जीवन में प्रवेश करते हैं। आज हम प्रार्थना दुआ करें, प्रभु हमारे साथ रहें, हमें शक्ति और ढाढ़स दे। दैनिक जीवन में दुख तकलीफों को अनुभव करते हुए प्रभु में हम लगे रहें। आमीन।